गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स बच्चों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने अकारांत पुलिंग के विसे में पढ़ा था आज हम आकारांत इस्त्री लिंग के विसे में पढ़ेंगे तो बच्चों, सबसे पहले हम इसकी परिभासा देख लेते हैं जो सब्द इस्त्री जाती का बोध कराते हैं, उन्हें इस्त्री लिंग कहते हैं बच्चों, सबसे पहले ये जान लें कि आकारांत किसे कहते हैं जिस सब्द का अंतिम स्वर आ हो, उसे आकारांत कहते हैं या इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि वे सब्द जिसका अंत आ से हो उसे आकारांत कहते हैं आईए उदारण के द्वारा आकारांत को समझने के कोशिस करते हैं जैसे सारिका सौ हलन्त प्लस आ प्लस र हलन्त प्लस इ प्लस को हलन्त प्लस आ इसका अंतिम स्वर आ है अतह या आकारांत इस्त्रिलिंग सब्द है इसी प्रकार कुछ और भी उदारण दिये हैं जैसे अध्यापिका छात्रा अजा मक्चिका महिला आदिशब्द है इन सभी सब्दों का अंतिम अक्षर का है जब हम अध्यापिका का उचारण करते हैं तो इसमें देखिए अध्यापिका अंत में आ आ रहा है छात्रा का उचारण करते हैं तो उसमें भी छात्रा आ आ रहा है अजा आ मक्षिका आ महिला आ इन सभी सब्दों का अंतिम अक्षर जो है स्वर है और आ है बच्चों केवल ब्यांजन में ही लगता है स्वर में लगता है अकारांद सब्द होते हैं। अच्छो उसी प्रकार इकारांत इकारांत भी इस्त्रिलिंग सब्द होते हैं इकारांत का मतलब जिस सब्द का अंत इ से हो उसे इकारांत करते हैं उसी तरह से उकारांत सब्द भी इस्त्रिलिंग सब्द होते हैं जैसे वधू है रज्जू है आदि रिकारांत सब्द भी इस आप पढ़ चुके हैं, आईए मेरे साथ आप भी अभ्यास करिए, बाला मतलब एक बालिका या एक लड़की, बाले दो बालिकाएं, बालाह अनेक बालिकाएं, छात्रा एक छात्रा, छात्रे दो छात्राएं, छात्राह अनेक छात्राएं, महिला एक इस्त्री या एक महिला, म महिलाह, अनेक महिलाएं, चटका, चटका मतलब चुडिया होता है, चटका मतलब एक चुडिया, चटके मतलब दो चुडिया, चटका मतलब अनेक चुडिया, मक्ची का मतलब मक्खी होता है मक्ची का मतलब एक मक्खी मक्ची के दो मक्खी मक्ची का अनेक मक्खिया लता एक लता लते दो लताएं लता अनेक लताएं अध्यापी का एक अध्यापी का अध्यापी के दो अध्यापी का आएं अध्यापिका अनेक अध्यापिका है नौ का मतलब नाव होता है एक नाव नौ के दो नामे नौ का अनेक नामे अन्य उधारण है गाईका एक गाईका गाईके दो गाईका है गाईका है अनेक गाईका है कोकिला एक कोयल, कोकिले दो कोयल, कोकिला अनेक कोयल वाटिका, वाटिका मतलब होता है बगीचा, एक बगीचा, वाटिके दो बगीचे, वाटिका अनेक बगीचे नाशिका मतलब नाक होता है, नासिका एक नाक, नासिके दो नाक, नासिका अनेक नाक मूसिका मतलब होता है चुहिया, एक चुहिया, मूसिके दो चुहिया और मूसिका अनेक चुहिया कन्या का मतलब होता है लड़की, कन्या मतलब एक लड़की, कन्या दो लड़की, कन्या अनेक लड़किया बच्चों इस्त्रिलिक बहचानने के लिए एक बचन में आकी मात्रा, दुई बचन में एकी मात्रा और बहु बचन में आह की ध्वनी निकलती है जैसे बालिका, बालिके, बालिका आपको तृतिय पाठा इस्त्रिलिक बिसे पढ़ा दिया गया है इस वीडियो को बार बार देखिए और अभ्यास करिए धन्यवाद